मोटू लाला में आप लोगों का स्वागत है मित्रो यूट्यूब का एक मात्र ऐसा चैनल जहां आपको मिलती है मुफ्त जोतिशी ये सला याने की फ्री आस्टरलोजी कंसल्टेशन मित्रो अक्सर पंडित जोतिश आपको ग्रहों के नाम पे डराते हैं धमकाते हैं और आपसे पूजा करवाते हैं आज हम आपको मात्र तक्ये के नीचे कुछ सामान रखके आपके ग्रहों को खुश करने का 101 परसंट शर्तिया नुस्खा बताएंगे तो चलिए शुरू करते ह कुन लोग रहा हैं रवी, चंद्र, मंगल, ब्रहस्पती, बुध, शुक्र, शनी, राहु और केतु इन नवग्रहों में से प्रतेग्रह विभिन परिणाम देते हैं और बारा विभिन राशियों में बैटकर कभी-कभी बिलकुल विपरीत परिणाम दे देते हैं हर राशी में प्रतेग्रह की कुछ अच्छे और कुछ बुरे परिणाम होते हैं शास्त्रों के अनुसार नवग्रहों की स्तिर्ता के लिए कुछ सरल और सुलग उपाई बताए गए हैं जिनको आप अपने जीवन में अपनाने से ग्रह नहीं पहुचाएंगे नुकसान और देंगे वर्दान सूर्य अशुप प्रभाव दे रहा है तो बेट के नीचे तामबे के बरतन में पानी भर कर रखें ऐसा करना संभव ना हो तो तक्ये के नीचे लाल चंदन जरूर रखें चंद्र अगर खराब हो तो बेट के नीचे चांदी के पातर में जल भर कर रखें संभव नहों तो चांदी के गहने पहने और सो जाएं मंगल परिशानी दे रहा हो तो कांसे के बरतन में पानी भर कर रखें अथ्वा तक्ये के नीचे सोने चांदी की धादू से बने जेवा रखें बुद्ध अगर जीवन में उतल पुतल मचा रहा हो तो तकिये के नीचे सोने से बने अलंकार रखें देव गुरु ब्रहस्पती तेडी चाल चल रहे हो तो हल्दी की गाठ पीले कपड़े में बांध कर तकिये के नीचे रखें शुक्र की शुक्ता के लिए चांदी की मचली बना कर तकिये के नीचे रखें अत्वा चांदी के पात्र में जल भरकर पलंके नीचे रखें शनी से सम्मंदित कोई भी समस्या हो तो लोहे के पात्र में जल भर कर बैट के नीचे रखें अत्वा पिलो के नीचे शनी देव के प्रियरत्न नीलम को रखें अगर नीलम रखने से आपको बुरे स्वापन आते हैं तो समझ जाईए शनी महराज रुष्ट हैं और साथ मुखी रुदराक्ष की एक माला धारन कीजिए तो मित्रों मैं आशा करता हूँ मैंने आपको उचित जानकारी दियोगी देखते रहिए मोटू लाला इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और अपने और अपने मित्रों का ज्यान बढ़ाईए और देखते रहिए मोटू झाल झाल